D.Y.F.I. और S.F.I. ने ADC के मादिम से मुख्या मंतरी को ग्यापन बेजा जिसमें मुख्या मांग रिवासर में हुए साड़े चार साल की बच्ची के साथ गुर्दुश करम मामले के अरोपी को गिर्पतार करने की मांग को उठाया है जब बच्चों का मेडिकल जांच के लि D.Y.F.I. और S.F.I. ने ADC मंडी के मादिम से मुख्य मंतरी को ग्यापन बेजा है जिसमें मुख्य मांग रिवासर में हुए साड़े चार साल की बच्ची के साथ हुए दुश करम मामले के अरोपी की गिर्फतारी की मांग प्रमुकता से रखी गई है जब बच्ची को मेड मेडिकल कॉलेज नेर चौक ले जाया गया तो मेडिकल जाच के लिए चार घंटे तक उसे इंतजार करना पड़ा जो की निंदनीय है इस मामले की तह तक जाच होनी चाहिए और आरोपी को जल्द गिर्फतार करना चाहिए ग्यापन में कहा गया है कि पूरे परदेश में ल लाचार कारे परणाली को दर्शाता है और यदि दोशी जल्द नहीं पकड़ा जाता है तो डीवाई एफ़ाई और एसेफ़ाई अन्य संगठरों के साथ मिलकर उगर आंदोलन करेगी जिसके जिम्मेदारी जिला प्रशाशन वा परदेश सरकार की होगी पारी है और इसको जल्द से जल्द किया जाए तथा जो आज स्कूल कॉलेजों के अंदर पढ़ने वाले बच्चे हैं उनको प्रोटेक्शन प्रवाइट करवाने की जरूरत है आज के समय के अंदर और इसके उपर सखत कानून बनाने की जरूरत है जिसके से देश की सरकार जिसके राष्टपती ने भी मोहर लगाई है कि छोटी उमर की बच्चों के साथ जो इसको आज दुश करम होते हैं उसके उपर फांसी की सजा होगी तो हम यह चाहते हैं कि इसके जिसके मात जल्द से की यह जो कानून है इस कानून को सही डंक से लागू किया जिसके तब ज जिवासर का इंसिडेंटे इसके उपर जल्द से जल्द का रहे हैं और ठोस का रहे हैं बगतो चलक्चोंटे से ब्रेक का यह मिलते हैं ब्रेक के बाद